नेक्स्ट हमारे पास है nor gate. Nor gate जो है वो नाम से ही पता चल रहा है कि और गेट और नॉट गेट से मिलकर बनता है। और गेट यानी ए प्लस बी और not gate A B bar या ए बी कॉम्प्लीमेंट। यहाँ पे हमारे पास इसका ये जो लॉजिक सिंबल है nor gate का, दो इनपुट वाला हमारे पास लॉजिक सिंबल है। nor gate की दो या दो से ज़्यादा इनपुट्स भी हो सकती हैं, लेकिन जो इसकी आउटपुट है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही होती है। ये जो एरो की तरह का बना हुआ है ये और गेट को, और ये जो इसके आगे छोटा सा बबल बना हुआ है ये not gate को ज़ाहिर करता है। ये हमारे पास लॉजिक सिंबल है किसका, nor gate का। इसकी बुलियन एक्सप्रेशन अगर हम देखें, y is equal to A plus B complement, इसको इस तरह भी ज़ाहिर कर सकते हैं, और y is equal to A plus B bar, इसको इस तरह से भी ज़ाहिर किया जाता है। ये इसकी बुलियन एक्सप्रेशन है, y is equal to A plus B complement और y is equal to A plus B bar. It is also an universal gate. Nor gate को एंड गेट की तरह, एंड गेट को भी जैसे यूनिवर्सल गेट कहा जाता है, इसी तरह nor gate को भी यूनिवर्सल गेट कहा जाता है। यूनिवर्सल गेट क्यों कहा जाता है? एंड गेट, और गेट और not gate जो होते हैं वो हमारे पास बेसिक गेट्स होते हैं जिनसे मिलकर हम मुख्तलिफ़ गेट्स बनाते हैं। इसी तरह हम nor gate से भी नोर गेट्स को मिलाकर और गेट और not gate भी बना सकते हैं, इसलिए इसको यूनिवर्सल गेट कहा जाता है। इसका truth table देखते हैं। इनपुट और गेट यानी ए प्लस बी और आउटपुट। अगर हम इसके बुलियन एक्सप्रेशन में देखें, y is equal to A plus B bar, यानी कि हमने ए प्लस बी का जो आंसर आएगा, बार का मतलब होता है उल्ट करना, ए प्लस बी जो हमारे आएगा उसका उल्ट जो करेंगे यानी दोनों इनपुट को जमा करके उसका उल्ट करके उसकी आउटपुट आएगी, वो उसकी आउटपुट होगी। जैसे कि हमारे पास है इनपुट ए ज़ीरो और इनपुट बी भी हमारे पास ज़ीरो होगी, तो अगर हम उसको प्लस करेंगे तो हमारे पास ज़ीरो आएगी और ज़ीरो का उल्ट क्या होगा, वन, तो इसलिए इसकी आउटपुट क्या आएगी, वन। इसी तरह ए हमारे पास ज़ीरो होगा और बी हमारे पास वन यानी हाई होगी, तो हमारे पास इसका प्लस क्या आएगा, वन, और अगर इसका उल्ट करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो, जो इसकी आउटपुट पे आएगा। इसी तरह इनपुट ए हमारे पास वन होगी और इनपुट बी हमारे पास ज़ीरो होगी और इसको हम प्लस करेंगे तो वन आएगा, और अगर इसका उल्ट करेंगे यानी कि इसकी आउटपुट हमारी क्या आएगी, ज़ीरो, not gate की आउटपुट हमारे पास ज़ीरो आएगी। इसी तरह अगर हमारे पास दोनों इनपुट पॉजिटिव होंगी यानी कि हाई होंगी तो उसकी आउटपुट जो है वो हमारे पास लो आएगी यानी कि ज़ीरो आएगी।
Not gate के यूजेस। nor gate जो होता है वो डिजिटल वॉच वॉच में, कैलकुलेटर्स में और कंप्यूटर्स में यूज़ होता है। यानी कि डिजिटल वॉच एक वॉच होती हैं जो जिनमें सुइयाँ होती हैं और एक वो वाली वॉच होती हैं जिसमें नंबर्स आते हैं। तो जो नंबर वाली वॉच होती हैं उसमें हम nor gate को इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा हम इसको कैलकुलेटर्स में भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि कैलकुलेटर्स में भी हमारे पास स्क्रीन होती है और उसके ऊपर नंबर्स आते हैं। इसी तरह हम इसको कंप्यूटर्स में भी यूज़ करते हैं क्योंकि कंप्यूटर भी वन ज़ीरो इस तरह की लैंग्वेज समझता है, इसलिए हम इसको कंप्यूटर्स में भी यूज़ करते हैं nor gate को।